Study Glows में आपका बहुत बहुत स्वागत है इस लेक्चर में हम उमीद इनिशेटिव को देखेंगे ये एक बहुत ही सही प्रोग्राइम है Genetic Disorders जो हमारे Newborn Babies में हो जाते हैं उन्हें कंट्रोल करने के लिए उन्हें पहले से ही Prevent करने के लिए वो कहा जाता है कि किसी भी चीज़ को होने से पहले रोग दो तो उसके उपाय के लिए हमें solution नहीं खोजना पड़ेगा उसमें time based नहीं करना पड़ेगा बोलते हैं ना prevention is better than cure तो उमीद initiative इसी पर base है तो इसके बारे में चर्चा करेंगे आप मेरे साथ बने रहेगा देखे उमीद मतलब unique methods of management and treatment of inherited disorders देखे जो ये inherited बिमारिया होती है ये आजकल बहुत देखी जा रही है हमारे शिशू में हमारे छोटे बच्चों में या तो वो birth के दोरान या birth से पहले ही उनमें होती है जैसे कि obesity, diabetes ये सारी बिमारे हैं ये तो खैर एक जो उनका genetic disorder हो उनका जो sequence होता है DNA का उसमें कुछ change आजाए तो जब ये उसके sequence में change होने से हो जाती है लेकिन जो mutilation होता है जो एक से ज़ादा genetic disorder होने पे होता है वो बिमारे थोड़ी ज़ादा एक तरह से उनको कह सकते हैं dangerous होती है तो उसके बारे में बताएंगे ये क्या है उमीद initiative तो सब कुछ इसका aim बगेरा discuss करेंगे देखे यू तो जो ये उमीद initiative है ये हमारा ministry of health देख रहा है इसे लेकिन जो main है वो department of biotechnology देख रहा है हमारे government ने देखे ये निदान केंथ उमीद के अंदर ही आते है main जो इसका focus है main जो इसके component है उमीद initiative के वो निदान केंथ ही है और ये हैं कि government hospitals में जो doctors है वहाँ पर training दी जाए doctors को तो तीन सालों में कुछ हम कह सकते हैं कि एक साल में इसमें आठ डिपार्टमेंट होंगे ट्रेनिंग देने के लिए और एक सेंटर चार डॉक्टर्स को ट्रेन करेगा तो आप लगा लीजिए एट फोजा थर्टीटू थर्टीटू पर येर हम ट्रेनिंग देंगे तो टोटल थ्री येर्स में 96 डॉक्टर्स को इस चीज की स्पेशल ट्रेनिंग दी जाएगी ये जो प्रोग्राम है हम गॉर्ण्मेंट हॉस्पितल्स के माध्यम से इंप्लिमेंट होगा बिकस गॉर्ण्मेंट हॉस्पितल्स में जो हमारे बहुत हर तरह का जो मरीज है वहाँ पर आता है मेंली जो गरीब तबके से आता है ठीक है तो उसका जो बच्चा है वो बिमार पैदा ना हो उसमें इनहेरिटरिड डिसीज़ ना हो इस चीज को ये बात इंशॉर करेगी ये प्रोग्राम इंशॉर करेगा इनसे क्या है कि जो साइंटिफिक टिकनोलोजी है या मॉलिक्यूलर मेडिसन है उसे रेगुलर्ली यूस किया जाएगा जिससे यूनिवर्सल हेल्थ कवरेज अचीव कर ली जाए है ना गरीब को भी हर चीज का लाब मिले जो महेंगी जो एक्सपेंसव हमारी जनेटिक डिसीजस को कंट्रोल करने के लिए जो मेडिसन्स हैं वो सब उसे मुहया कराई जाए देखिए इसका एम यह है कि हम स्किल्ड क्लिनिशियंस हमें जनेटिक्स करें जैसा कि मैंने आपको बताया कि आठ डिपार्टमेंट होंगे एक तरह से आठ सेंटर बनाए जाएंगे हर एक सेंटर एक साल में चार डॉक्टर्स को ट्रेन करेगा सिक्स मंथ की ट्रेनिंग होगी ठीक है तो इस हिसाब से हम बहुत अच्छी ट्रेनिंग उने देना चाह रहे है इसलिए हम साल में कुल 32 डॉक्टर्स को ट्रेन करना चाह रहे है यह तो हमारे जो इंडिया है वहाँ पर इस चीज़ का काफी स्कोप है जनेटेक्स वाला काफी अच्छा है बट नंबर जो सेंटर्स है जो केंद्र से हैं वो कम है अब ही भी मैं आपको बता दूँ पांच निदान केंद्र जो हैं वो इस्टेबलिश कर दिये गए है जब मैं यह लेक्चर आपको बना रही हूँ ठीक है अब देखिए इससे क्या होगा क्या एम है इसका कि जो प्रिगनेंट वूमन है उनकी पहले से ही स्क्रीनिंग की जाए उनको प्रिनेटल केर जो है उनका वो अच्छे से दी जाए जिससे जो भी न्यूबॉर्ण बेबीज में इनहेरेटिट जेनेटिक डिसीजस होती है वो होस्पिटल में ही पता लग ली जाए और इस्पाइरेशनल डिस्ट्रिक्ट्स जो है हमारी बताईए कितना नंबर है उनका उन पर ज्यादा फोकस किया जाएगा एक तरह से वहां से ये पाइलेट प्रोजेक्ट शिरू करा गया है उमीद इनिशेटिव ठीक है हमारे साथ एस्पाइरेशनल डिस्ट्रिक्ट से ये जो उमीद इनिशेटिव है एक तरह से वहां से इसको लाँच किया गया है पाइलेट मॉडल पर अब देखिए इसके आउटकम सी ही रहेंगे कि पेशन्ट केयर सर्विसेज जो जनेटिक डिसॉर्डर के लिए हैं उन्हें जो 80% रेर डिसॉर्डर होते हैं उनके लिए ट्रेंड मैन पार जैसे कि मैंने बताया उसे ड्वेलप की जाए ठीक है और जो हमारे एक्स्पेंसिव खर्चे अबर बहुत ज़्यादा खर्चा होता है उसके लिए जो दवाई है वो दी जाए ठीक है अवेरनेस फेलाई जाए जनेटिक डिसॉर्डर से रिलेटिड राइट और इसके बेनिफीश्रीज होंगे 70,000 प्रेगनेट वोमेन और 35,000 न्यूबॉर्ण बेबीज पर इयर ठीक है तो जो उमीद इनिशेटिव है उसको हर डाइगनॉस्टिक फेसिलिटीज तक पहुचाया जा सके इसका ये एम होगा एक जिनोमिक टेकनीक्स जो है वो इस्टेबलिश की जाए ठीक है और ये तो सब मैं आपको बताई चुकी हूँ कि निदान केंद्र हमें सेट अप करने हैं इस चीज के लिए निदान केंद्र की भी फुल फॉर्म और ये सब मैं इसी लेक्चर में आपको बताऊंगी जिसे है नेशनल इनहरिटेड डिसीज अडिमिनिस्ट्रिशन केंद्र ठीक है इसके लिए दस हजार प्रेगनेंट वूमें और पांच हजार निउबॉर्ण बेबीस पर इयर इसके लिए एक तरह से सेवन इस्परेशनल डिस्ट्रिक्स में सबसे पहले लिए गए हैं जैसा मैंने बताया पांच निदान किंस इस्टैबलिश भी कर दिये गए हैं अब देकि इस प्रॉग्राइम को क्यों लाना था क्यों इंपॉर्टेंट था लिए हमारा जो इंडिया है अर्बन एरियाज में ज्यादा तर हमने देखा है कि हमारे जो नौर्थ नौर्थ वाल बहुत अच्छी रिपोर्ट से पता चला है कि इस चीज का पॉजटव सिगनल दे रही है इंडाउन सिंड्रोम और कंसेग्यूनिटी इन मैरेजिस में काफी पॉजटव सिगनल्स है इससे जो बच्चा है उसमें डिप्रेशन इंफेंट मॉर्टैलिटी उसकी मृतियू पह जो cousins में marriages हो जाती है जैसे कि दो भाई भेन हैं Concentious marriage वो होती है Concentious marriage मैंने यहां भी लिखा है जहां पर जो यह दो लोग marriage कर रहे हैं उनका ancestor same है कभी जैसे brother sister थे उनके बच्चे की बीच में शादी हो जाए तो उसमें क्या है उनके दादा जी same थे ना उनके जो father थे जो वो same थे तो यह होता है Concentious marriages तो birth defects जो इनके offsprings में होगा उसका खत्रा 5-8% जादा होगा as compared to non-concentious marriage जिसमें 2-3% तक birth defect होने का खत्रा रहता है और इंडिया के urban areas में इस थर्ड most common cause है इस चीज का जो हमारा north part है Asia और अफरीका का वहाँ जादा तवज्ज़ दी जाते है 20-50% तक जो marriages होती है वह जादा तर जो same मतलब यह cousins marriages को सबसे पहले prevalence देते है क्यों देते हैं क्योंकि उनका social economic status है वह जादा अच्छा नहीं है वहाँ illiteracy है या वो rural गाउं के अलाके में रहते हैं तो इतनी knowledge नहीं है तो मैंने जैसा बताया awareness भी फैलाई जाएगी इस चीज को लेके अब देखिए जो यह genetic disorder है इसके बारे में तो बताई चुकियों कि DNA sequence में कुछ change हो जाना normal sequence से कुछ अलग हो जाएगा जब भी genetic disorder होगा इससे examples हैं कि आपको heart disease हो सकती है high blood pressure, alzheimer diabetes, cancer, obesity तो निदान के इंद्श बताई ही चुकी हूँ मैं इसके बारे में तो इस बारे में हम सब पुछ discuss कर चुकी है अगर कोई भी दिक्कत है comment section में पूछ सकते है या फिर मेरी facebook profile हराशी सिंगल के नाम से आप वहाँ भी कोई भी query है पूछ सकते है मैं ज़रूर answer करूंगी thank you very much